हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल competitiveguider में। Competitive guider चैनल के माध्यम से हम लोग हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास देख रहे हैं, जिसमें धीमे धीमे आगे बढ़ते हुए आज हम लोग आधुनिक काल तक के लेक्चर तक पहुंच चुके हैं। अभी से पहले भक्ति काल और रीति काल का वीडियो अपलोड किया जा चुका है। अगर आप लोगों ने वे वीडियो को नहीं देखे तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाएँ और वे वीडियो को देखें। चलिए तो आज का सीरीज स्टार्ट करते हैं। आज का जो सीरीज स्टार्ट करें वह हिंदी में आधुनिक काल से यहाँ तक के पॉइंट्स अभी क्लियर कराया जा चुका था। आज हम लोग यहाँ से पॉइंट्स को देखेंगे। तो कहता है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध अठारह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने आधुनिक काल का सूरदास कहा है। आप ध्यान रखेंगे कि इन्हें आधुनिक काल का सूरदास कहा जाता है तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी को, जिन किसने कहा है तो यहाँ से आपको याद रखना है गणपति चंद्र गुप्त जी ने कहा है। चलिए आगे बढ़े तो कहता है कि हरिऔध के तीन प्रबंध काव्य लिखे गए हैं जो निम्न है, जिसमें प्रिय प्रवास उन्नीस सौ चौदह में प्रकाशित सत्रह सर्ग, विषय कृष्ण के बचपन से लेकर मथुरा प्रस्थान तक का यह वर्णन इसमें किया गया है। परिजात जो उन्नीस सौ सैंतीस में पंद्रह इसमें सर्ग है, आध्यात्मिक एवं धार्मिक विषयों का वर्णन किया गया इसमें। वैदेही वनवास उन्नीस सौ इकतालीस में जो जिसमें अठारह सर्ग हैं, इसमें राम के द्वारा सीता के निर्वासन की कथा है। तो आप ध्यान रखेंगे यहाँ तक के पॉइंट्स को। चलिए अगले पॉइंट्स कहता है कि प्रिय प्रवास को खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। आप ध्यान रखेंगे कि जो प्रिय प्रवास है और ये जो प्रिय प्रवास लिखा गया है ये हरिओम जी के द्वारा लिखा गया, तो इसे प्रथम महाकाव्य माना जाता है। प्रिय प्रवास का सर्वप्रथम नाम ब्रजांगना विलाप था। यह संपूर्ण काव्य संस्कृत के वर्ण वृत्तों पर आधारित है। ध्यान रखेंगे जो प्रिय प्रवास है इसका सबसे प्रथम जो नाम मिला था यह ब्रजांगना विलाप मिला था और यह संपूर्ण काव्य संस्कृत के वर्ण वृत्त पर यह आधारित है। चलिए आगे बढ़ते हैं तो कहता है कि हरिऔध के अन्य प्रमुख काव्य ग्रंथ निम्नलिखित हैं, जिसमें देख सकते हैं कृष्ण शतक अठारह सौ बिरासी, रसिक रहस्य अठारह सौ निन्यानवे, प्रेमा बुवारिधि उन्नीस सौ, प्रेम प्रपंच उन्नीस सौ, प्रेमाम्बु प्रसवावन यह उन्नीस सौ एक, प्रेमाम्बु प्रवाह, चोखे चौपदे, आप इसको याद रखेंगे, चोखे चौपदे उन्नीस सौ बत्तीस, चुभते चौपदे उन्नीस सौ चौबीस, पद्म प्रसून उन्नीस सौ पच्चीस, बोलचाल उन्नीस सौ अट्ठाईस, रस कलश उन्नीस सौ इकतीस, फूल पते, आप याद रखेंगे यह बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे जा चुके हैं फूल पते, तो फूल पते उन्नीस सौ पैंतीस, कल्पता कल्पलता उन्नीस सौ सैंतीस, ग्राम गीत उन्नीस सौ अड़तीस, हरिऔध सतसई उन्नीस सौ चालीस, मम्र स्पर्श उन्नीस सौ छप्पन। तो ये जो हाईलाइट किए गए हैं जो रेड कलर से, आप इसको क्या कर लें, नोट कर लें, यह पूछे जाते हैं प्रश्न में। चलिए आगे बढ़ते हैं तो कहता है यहाँ से कि हरिऔध द्वारा ब्रज भाषा में रचित रस कलश उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी एक रीति ग्रंथ है। आप ध्यान रखिएगा इनका एक रीति ग्रंथ भी है रस कलश जो उन्नीस सौ इकतीस में प्रकाशित हुआ। अगला कहता है कि हरिऔध कृत चुभदे चौक चौपदे चोखे चौपदे और बोलचाल मुहावरेदार भाषा में लिखा गया है। हरिऔध को कवि सम्राट या प्रिय प्रवास पर इन्हें मंगला प्रसाद मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया गया था। आप ये पॉइंट्स पूरे को नोट कर ले, आप ये पूरे पॉइंट्स को नोट कर ले ताकि आपसे यहाँ से जो भी प्रश्न बनेंगे आप इसका उत्तर सही सही दे सकें। कहता है कि रामचंद्र रामचरित्र उपाध्याय उन्नीस सौ अठारह सौ बहत्तर से उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी द्विवेदी युग के प्रमुख सूक्तिकार के रूप में प्रसिद्ध है। याद रखेंगे सूक्तिकार के रूप में कौन प्रसिद्ध है, तो रामचरित्र उपाध्याय। रामचरित्र उपाध्याय प्रमुख काव्य निम्नांकित है, जिसमें रामचरित्र चिंतामणि 1920 प्रबंध काव्य है, राष्ट्र भारती, देवदूत, देवभाषा, देवसभा, विचित्र विवाह, भारत भक्ति, देवी द्रौपदी, सुक्त सूक्ति मुक्तावली, मैथिली शरण गुप्त अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ चौसठ आधुनिक युग का तुलसी स्वीकार किया जाता है। आप ध्यान रखेंगे आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है, तो यह जो कहा जाता है वह मैथिली शरण गुप्त जी को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़िए तो कहता है कि मैथिली शरण गुप्त का संक्षिप्त जीवन वृत्त जीवन वृत्त निम्नांकित है, जिनमें आप देख सकते हैं इनका कुछ जन्म स्थान दिया गया, जन्म पिता दिया गया, गुरु दिया गया, प्रथम कविता इन्होंने कौन लिखा और प्रथम काव्य संग्रह इन्होंने कौन लिखा। तो मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित प्रमुख काव्य ग्रंथ निम्नांकित है, जिसमें रंग में भंग उन्नीस सौ नौ में आप देख सकते हैं उन्नीस सौ नौ में, जयदत्त जयद्रथ बद उन्नीस सौ दस में, किसान उन्नीस सौ सत्रह में, बिना टिकट उन्नीस सौ उनतीस में, गुरुकुल उन्नीस सौ उनतीस में, साकेत उन्नीस सौ इकतीस में, भारत भारती उन्नीस सौ बारह में, झंकार उन्नीस सौ उनतीस में, यशोधरा उन्नीस सौ बत्तीस में, द्वापर उन्नीस सौ छत्तीस में, जय भारत उन्नीस सौ बावन ईस्वी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी, विष्णुप्रिया उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, लिंगराज उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस चौदह, हिंदू उन्नीस सौ सत्ताईस, बैतालिक सत्रह, पंचवटी उन्नीस सौ पच्चीस। तो कुल टोटल आपने यहाँ से देखा कि इनके जो प्रमुख ग्रंथ किस प्रकार से हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं तो आगे कहता है कि हिंदी साहित्य में रामचरितमानस के बाद राम काव्य का दूसरा स्तंभ मैथिली शरण गुप्त जी को संकेत करता है। ध्यान रखेंगे यह जो पॉइंट है ये आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए अगले पॉइंट्स कहता है कि मैथिली शरण गुप्त को साकेत रचना की मूल प्रेरणा सन उन्नीस सौ आठ में सरस्वती पत्रिका में महावीर प्रसाद द्विवेदी ने लिख ने लेख कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता से मिली। यह लेख महा महाप्रसाद महावीर प्रसाद द्विवेदी ने अपने छंद नाम भुजंग भूषण भट्टाचार्य से प्रकाशित किया। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से यहाँ पे हो रहे हैं। अगला पॉइंट्स कहता है, देखिए यहाँ से, मैथिली शरण गुप्त को साकेत रचना की मूल प्रेरणा सन उन्नीस सौ आठ ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ। ध्यान साकेत मूलतः पाली भा, पाली भाषा का शब्द है जिसका अर्थ अयोध्या है। इसमें बारह सर्ग है। इसे डॉक्टर नागेंद्र ने जनवादी, देखिए यहाँ से इसे डॉक्टर नागेंद्र ने इसे जनवादी काव्य कहा है, तो आप ध्यान रखेंगे। चलिए अगले पॉइंट्स बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट्स कहता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गुप्त जी को सामंजस्यवादी कवि कहा है। अब ये पॉइंट्स को नोट कर लेंगे, यहाँ से ये पॉइंट्स को आप नोट कर लेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गुप्त जी को सामंजस्यवादी कवि कहा है। मैथिली शरण गुप्त को भारत भारती रचना की मूल प्रेरणा मुसद्दे, देखिए यहाँ से मुसदस्से मुदस्से हाली तथा ब्रजमोहन दत्तात्रेय कैफीकृत भारत दर्पण पुस्तक से प्राप्त हुई है। आप ध्यान रखेंगे ये पॉइंट्स को, आप ये पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट्स कहता है कि मैथिली शरण गुप्त ने स्वयं को कौटुंबिक कवि मात्र कहा है। ध्यान रखेंगे ये पॉइंट को, मैथिली शरण गुप्त ने स्वयं को कौटुंबिक कवि मात्र कहा है। इन्हें भारत भारती लिखने पर महात्मा गांधी ने राष्ट्र कवि की उपाधि दी है। ध्यान रखेंगे राष्ट्र कवि की उपाधि कौन दी है इन्हें, तो महात्मा गांधी ने भारत भारती लिखने के उपरांत इनको मिला है। अगला पॉइंट्स कहता है कि मैथिली शरण गुप्त द्वारा अनुदित काव्य निम्नांकित है, जिसमें प्लासी का युद्ध, मेघनाथ वध और वृत्त संहार इन्हीं के जो अनुवादित किया गया है। अगला पॉइंट्स कहता है कि मैथिली शरण गुप्त ने बांग्ला कवि माइकेल मधुसूदन दत्त की रचनाओं का मधुप उपनाम से अनुवाद किया है। ध्यान रखेंगे। अगला गुप्त जी के ने मार्क्स की पुत्री, ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे भी जा चुके हैं कि गुप्त जी ने मार्क्स की पुत्री जैनी पर जयनी, देखिए यहाँ से जैनी नामक काव्य लिखा है। गुप्त जी को द्विवेदी काल में हरि गिनती का छंद का बादशाह भी कहा जाता है। ध्यान रखेंगे ये पॉइंट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हरि गीत का छंद का बादशाह गुप्त जी को कहा जाता है। अगला पॉइंट्स कहता है कि द्विवेदी मंडल के अन्य कवि हैं जो निम्नांकित हैं, यहाँ देख सकते हैं कवि जन्म, मृत्यु, जन्म स्थान और रचनाएं। तो गिरधर शर्मा जिन्हें नवरत्न कहा जाता है, इनका जन्म अठारह सौ इक्यासी, मृत्यु उन्नीस सौ इकसठ, जन्म स्थान झलरा पाटन में होता है। रचनाएं मातृ वंदना जो मौलिक कृति है। लोचन प्रसाद पांडेय, इनका जो जन्म होता है अठारह सौ छियासी, मृत्यु उन्नीस सौ उनसठ और जन्म स्थान बालापुर मध्य प्रदेश में होता है। इनका जो रचना प्रवासी है, मेवाड़ है, मेवाड़ गाथा है, महानदी है, पद पुष्पांजलि है, मृग दुर्ग दुख मोचन इन्हीं की है। अगले पॉइंट्स की ओर बढ़े तो कहता है कि गिरधर शर्मा ने गोल्ड स्मिथ कृत हर्मिट का संस्कृत और श्लोकों में अनुवाद किया। सन 1928 ईस्वी में गिरधर शर्मा ने माघ के शिशुपाल वध के दो सर्गों का हिंदी माघ अनुवाद नाम से अनुवाद किया है। लोचन प्रसाद पांडेय ने चित्तौड़ के भीमसेन के अपूर्व स्वत्य स्वतत्व त्याग की कथा नंददास की रास पंचाध्यायी के ढंग पर लिखी है। लोचन प्रसाद पांडेय कृत मृगदी मृगदु खामोचन में इनकी पशुओं तथा पहुंच पशुओं तथा पहुंचने वाली व्यापक और सर्वभूत दयापूर्ण काव्य दृष्टि का भी पता चलता है। अगला पॉइंट्स कहता है कि लोचन प्रसाद पांडेय को काव्य विनोद तथा साहित्य वाचस्पति की उपाधि प्राप्त है, ध्यान रखेंगे। आगे पॉइंट्स यहाँ से बढ़िए तो आगे पॉइंट्स यहाँ से कहता है द्विवेदी मंडल के बाहर कवि काल, उनका काल काल क्रमानुसार भी यहाँ पे दिखाया गया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ से कहता है देखिए आगे बढ़ने पर कवि यहाँ पे दिया कवि का नाम और जन्म स्थान, जन्म स्थान दिया, जन्म और मृत्यु भी दिया, रचनाएं भी दिया, जिनमें नाथूराम नाथूराम शर्मा शंकर जो अठारह सौ उनसठ से उन्नीस सौ बत्तीस, जन्म स्थान अलीगढ़, जन्म स्थान अलीगढ़ यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़िए तो यहाँ इनका जो रचनाएं हैं जिनमें अनुराग रत्न है, शंकर सरोज है, शंकर सर्व सर्वस्व है जो उन्नीस सौ इकसठ में उन्नीस सौ इक्यावन में है। फिर उसके बाद गर्भ गर्भ रंडा रहस्य इन्हीं की है, तो आप देख सकते हैं। उनके बाद यहाँ आगे बढ़िए तो यहाँ से हम लोग देखने वाले बाल मुकुंद गुप्त जी के बारे में। तो बाल मुकुंद गुप्त जी का जन्म अठारह सौ पैंसठ, मृत्यु उन्नीस सौ सात होता है। इनका जन्म स्थान रोहतक है, जो अस्फुट कविता उन्नीस सौ पाँच में इन्होंने लिखा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बाला भगवान दीन का है जो अठारह सौ छियासठ में इनका जन्म होता है, मृत्यु उन्नीस सौ तीस, ये फतेहपुर इनका जन्म स्थान रहता है। वीर छत्रानी और वीर बालक, वीर पंचरत्न, नवीन बीन, ये सभी इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। आगे बढ़िए तो कहता है यहाँ से राय देवी प्रसाद पूर्ण जो अठारह सौ अड़सठ उन्नीस सौ पंद्रह जबलपुर इनका जन्म स्थान रहता है। और इनका जो रचनाएं हैं जिनमें धराधर धावन है जो उन्नीस सौ दो में, स्वदेशी कुंडल उन्नीस सौ दस में, फिर मृत्युंजय उन्नीस सौ चार में, राम रावण विरोध उन्नीस सौ छह में, बसंत वियोग उन्नीस सौ बारह में, पूर्ण संग्रह उन्नीस सौ पूर्ण संग्रह यहाँ पे इनके जिनका समय अवधि नहीं दिया। चलिए अगला जो यहाँ से हम लोग देखने वाले हैं सैयद अमीर अली मीर, उन अठारह सौ तिहत्तर उन्नीस सौ सैंतीस में इनकी मृत्यु, सागर इनका जन्म स्थान रहा। इनका जो रचनाएं रहा जिनमें उलाहन पंचक, अन्योन विस्तक इन्हीं की है। कामता प्रसाद गुरु यह बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इनसे पूछा जाता है क्वेश्चन को ध्यान रखेंगे। अठारह सौ पचहत्तर उन्नीस सौ सैंतालीस इनका मृत्यु का समय अवधि है। इनका जो जन्म होता है वह सागर में होता है। ये भौमासुरवध, विनय पचासा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है। तो विनय पचासा, पद्म पुष्पावली, शिवाजी और दासी रानी इन्हीं की रचना है। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी की बात करें तो इनका अठारह सौ तिरासी उन्नीस सौ बहत्तर में इनकी मृत्यु हो जाती है। उनरा उतराव के ये जन्म स्थान इनका रहा है। इनका जो रचना है जिसमें कृषक क्रंदन है, प्रेम पचीसी है, राष्ट्रीय बीना है, त्रिशूल तरंग है, करुणा कंदामनी इन्हीं की है। उसके बाद आगे बढ़िए तो यहाँ से कहता है रूप नारायण पांडेय जो अठारह सौ चौरासी लखनऊ के इनका जन्म स्थान रहा। पराग उन्नीस सौ चौबीस में इन्होंने लिखा। बैन वन वैभव भी इन्होंने लिखा है। अगला पॉइंट्स कहता है राम नरेश त्रिपाठी, जिनका जन्म अठारह सौ नवासी मृत्यु उन्नीस सौ बासठ होता है, जौनपुर जिला के हैं। उनके बाद इनका जो पहला स्टेप है यह मिलन उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में इन्होंने लिखा, पथिक उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, मानसी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में, स्वप्न उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, कविता कौमुदी इन्हीं के राम नरेश त्रिपाठी जी की, तो इनकी प्रमुख ये आपने रचनाएं को देखा। चलिए आगे बढ़ते हैं तो अगला जो हम लोग पॉइंट्स देखने वाले हैं वह ठाकुर गोपाल शरण सिंह। इनका जन्म अठारह सौ इक्यानवे, मृत्यु उन्नीस सौ साठ रीवा में होता है। माधवी, मानवी, मानवी संचिता और ज्योतिषमती इन्हीं की प्रमुख रचनाएं हैं। अगला बढ़िए तो कहता मुकुटधर पांडेय, जो उन्नीस अठारह सौ पंचानवे उन्नीस सौ चौरासी इनका मृत्यु, यह बालापुर बालापुर मध्य प्रदेश में इनका जन्म होता है। इन्होंने आंसू लिखा, उद्गार लिखा, पूजा फूल लिखा और कानन कुसुम लिखे, इनके प्रमुख रचनाएं हैं। अगला पॉइंट्स बढ़िए तो यहाँ से कहता है नाथूराम शर्मा समस्या पूर्ति और अतिशयोक्ति कविता करने में प्रवीण थे। नाथूराम शर्मा शंकर को कविता कामनी कांत, कविता कामनी कांत भी राम शर्मा को नाथूराम शर्मा शंकर को कविता कामनी कांत, भारतेंदु प्रज्ञा, साहित्य सुधाकर आदि उपाधियां प्राप्त है। आप ध्यान रखेंगे ये सभी इनकी उपाधियां हैं, तो इनको यह मिला है कि इनको नाथूराम शर्मा शंकर को। आगे बढ़िए तो कहता है कि नाथूराम शर्मा शंकर कृत गर्भ रंडा रहस्य एक प्रबंध काव्य है जिसमें विधवाओं की बुरी स्थिति और देव मंदिरों की अनाचार का वर्णन किया गया है। ध्यान रखेंगे गर्भ गर्भरंडा रहस्य यह नाथू नाथूराम शर्मा शंकर का कृत्य है। आगे बढ़िए तो कहता है कि राय देवी प्रसाद पूर्ण ने सन उन्नीस सौ दो ईस्वी में कालिदास के मेघदूत का ब्रज भाषा में धराधर धावन शीर्षक से अनुवाद किया है। राय देवी प्रसाद पूर्ण की खड़ी बोली में रचित कविताएं निम्न है, जिनमें फर्स्ट दिया गया है अमलतास, बसंत वियोग, स्वदेशी कुंडल, नए सन का स्वागत, नवीन संवत्सर का स्वागत, तो ये इन्हीं की है। आगे बढ़िए तो कहता है कामता प्रसाद गुरु के प्रसिद्ध का मूल्यधार उनका हिंदी व्याकरण है। ध्यान रखेंगे मूल्यधार इनका जो है वह हिंदी व्याकरण है। इन्हें हिंदी भाषा का पाणिनि कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, हिंदी भाषा का पाणिनि किन्हें कहा जाता है, तो आप याद रखेंगे कामता प्रसाद गुरु जी को कहा जाता है। आगे बढ़िए तो कहता है कि कामता प्रसाद गुरु का भौमासुर वध और विनय पचासा ब्रज भाषा में है तथा पद पुष्पा पुष्पावली खड़ी बोली में है। आगे बढ़िए तो कहता है गया प्रसाद शुक्ल सिंगारी कविताएं स्नेही उपनाम से लिखते थे तथा राष्ट्रीय भावनाओं की कविताएं त्रिशूल उपनाम से लिखते थे। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही खड़ी बोली के कवित और सवैये छंदों का प्रयोग करने में प्रवीण थे। राम नरेश त्रिपाठी स्वच्छंदतावाद के दूसरे प्रसिद्ध कवि हैं। ध्यान रखेंगे राम नरेश त्रिपाठी स्वच्छंदतावाद के दूसरे प्रसिद्ध कवि हैं।
आगे कहता है कि राम नरेश त्रिपाठी ने मिलन, पथिक और स्वप्न शीर्षक से तीन काल्पनिक काव्य खंड लिखा है। राम नरेश त्रिपाठी कृत मानसी इनके फुटकर कविताओं का संग्रह है। राम नरेश त्रिपाठी ने कविता कौमुदी शीर्षक से आठ भागों में ग्राम गीतों, उर्दू, बांग्ला एवं संस्कृत की कविताओं का संकलन एवं संपादन किया। मुकुटधर पांडे को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने छायावाद का प्रवर्तक स्वीकार किया है। मुकुटधर पांडे लोचन प्रसाद पांडे के अनुज थे, इन्हें पांडे बंधु भी कहा जाता है। मैथिली शरण गुप्त और मुकुटधर पांडे द्विवेदी युग के प्रसिद्ध प्रतीककार माने जाते हैं, प्रगीतकार माने जाते हैं। अब आप लोग देखने वाले हैं द्विवेदी काल के ब्रज भाषा काल और उसके क्रमानुसार किस तरह से है, जिनमें यहाँ पे अब हम लोग देखने वाले हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर का संक्षिप्त जीवन वृत्त, जिसका मूल नाम जगन्नाथ दास ही है। जन्म इनका अठारह सौ छियासठ, मृत्यु उन्नीस सौ बत्तीस। पिता इनके पुरुषोत्तम दास हैं, गुरु का नाम नवनीत लाल चतुर्वेदी है और इनका उपनाम रत्नाकर है। रत्नाकर उर्दू में जकी उपनाम से कविता करते थे, ध्यान रखेंगे जकी उपनाम से कविता करते थे। रत्नाकर की प्रमुख काव्य कृतियां निम्न है, जिसमें गंगा अवतरण उन्नीस सौ सत्ताईस में, ऊर्ध्वाधर शतक उन्नीस सौ उनतीस में, हरिश्चंद्र हिंडोला अठारह सौ चौरानवे में, सिंगार लहरी, कल काशी और विराष्टक इन्हीं की है। तो ये आपको याद रखने, ध्यान में ये रखने हैं। रत्नाकर ने अंग्रेजी विद्वान पोप के एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में अनुवाद, रोला छंद में समालोचनादर्श शीर्षक से अनुवाद किया है। ध्यान रखेंगे, एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में समालोचन आदर्श शीर्षक से अनुवाद किया है। सत्यनारायण कवि रत्न 1880 से 1918 की समस्त रचनाओं का संकलन बनारसी दास चतुर्वेदी ने हृदय तरंग शीर्षक से प्रकाशित कराया। कवि रत्न की प्रसिद्ध रचनाएं यहाँ पे भ्रमर दूत है, प्रेम कली है। कवि रत्न ने भवभूति के उत्तर रामचरित्र और मालती माधव तथा लॉर्ड मैकाले के अंग्रेजी खंडकाव्य हेरो होरेरस होरेसस का ब्रजभाषा में इन्होंने अनुवाद किया है। आगे बढ़िए तो यहाँ से कहता है कि द्विवेदी युगीन महत्वपूर्ण कवि एवं उनके महाकाव्य यहाँ देख सकते हैं, जिनमें कवि का नाम द्वारका प्रसाद मिश्र है। इनके महाकाव्य कृष्णायन 1943 में प्रकाशित। बलदेव सिंह बलदेव प्रसाद मिश्र है जो साकेत संत 1946, उदय शंकर भट्ट तक्षशिला 1931, प्रताप नारायण मिश्र प्रताप नारायण पुरोहित नल नरेश 1933। तो इनके ये प्रमुख काव्य और उनके समय भी दिया गया और कवि भी दिया गया। तो उम्मीद है यहाँ तक के पॉइंट्स आप अच्छे से समझ गए होंगे। और अभी से पहले जो था वीडियो वह पार्ट वन था, आज पार्ट टू वीडियो है। तो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर अगले सीरीज में हम आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। देखते रहे चैनल को, और चैनल को चैनल के वीडियो अगर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें ताकि इसी तरह का वीडियो उन लोगों के भी पास पहुंच सके।